Good morning students, Maa Ram Murti Classes में आप सभी का स्वागत है। Students, आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का थर्ड चैप्टर की Exercise 3.5 करेंगे, जिसका कंसेप्ट रहेगा periodic function and graph of trigonometric function. So what is periodic function? Periodic function क्या होते हैं? If the value of a function x remains same, अगर किसी फंक्शन की वैल्यू, जो फंक्शन x वेरिएबल में कोई फंक्शन है, अगर उसकी वैल्यू सेम रहे यानी अनअल्टर्ड रहे यानी चेंज ना हो, when x is change to x plus alpha where alpha is least positive real number, जब किसी फंक्शन की वैल्यू सेम रहे, जब हम x को x प्लस अल्फा बना दें लेकिन फंक्शन की जो वैल्यू रहे वो सेम रहे, तब हम उस फंक्शन को कहेंगे periodic function. और अल्फा क्या होगा? Alpha is the period of the function, क्योंकि अगर हमने उसमें x में अल्फा ऐड किया और दोबारा से हमारे को फंक्शन की सेम वैल्यू मिल रही है, it means अल्फा क्या रहेगा उसका पीरियड, और ये सारा फंक्शन क्या रहेगा एफ एक्स, वो एफ एक्स को कहेंगे हम periodic function. जैसे सपोज Students, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे फंक्शन है मेरे पास साइन एक्स है। अब अगर मैं साइन एक्स की वैल्यू कहूँ, अगर x को मैं x प्लस टू पाई करें या टू पाई प्लस एक्स करें, टू पाई प्लस एक्स पे वैल्यू निकालूँ इसकी, sine of two pi plus x, तो हमारे पास साइन टू पाई यानी 360 से कोई वैल्यू चेंज नहीं होती, टू पाई यहाँ पे होता है Students, मैंने लास्ट Exercise में भी बताया है, यहाँ पे पाई है, यहाँ पे जीरो है, टू पाई, पाई, यहाँ पे पाई बाय टू और यहाँ पे three pi by two. Two pi यहाँ पे होता है और इस लाइन पे चेंज नहीं होते, तो हमारे पास साइन टू पाई से चेंज नहीं होगा और साइन का साइन, एक्स का x, sine two pi plus theta sine theta, और कौन सा क्वाड्रेंट है, फर्स्ट, फर्स्ट क्वाड्रेंट साइन पॉजिटिव। यानी फंक्शन में अगर मैंने टू पाई ऐड किया और फंक्शन की वैल्यू सेम साइन एक्स आ रही है, it means जो साइन एक्स फंक्शन है वो क्या है, periodic function है। और इसका पीरियड कितना है, पीरियड है टू पाई, क्योंकि टू पाई अगर हम ऐड करेंगे तो ये वैल्यू चेंज नहीं होगी। तो कई Students ये बोलते हैं सर पाई ऐड करके देखो, अगर मैं sine pi add pi plus x करूं तो साइन पाई प्लस एक्स करेंगे अगर हम, तो ये आएगा साइन पाई से चेंज नहीं होगा, तो साइन का साइन एक्स का एक्स, कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड है ना, ये थर्ड है, थर्ड में साइन नेगेटिव, तो ये वैल्यू चेंज हो गई है, तो ये पाई इसका पीरियड नहीं है, तो इसका पीरियड कितना है, टू पाई पीरियड है। इसी तरह से जो cos two pi plus x करेंगे हम, वो भी क्या आएगा, कोस एक्स आएगा। इसी तरह से secant two pi plus x करेंगे वो भी सीकेंट एक्स आएगा क्योंकि टू पाई से चेंज नहीं होगा। और कोसिकेंट भी हमारे पास टू पाई प्लस एक्स क्या रहेगा, कोसिकेंट एक्स रहेगा। हमने Students मैंने ये कहा है if the value of a function x remain same when x is change to x plus alpha where alpha is the least positive real number। जो अल्फा, अल्फा यहाँ पे हमने क्या लिया है, टू पाई, यानी हमने ये कम से कम वैल्यू लेनी है। अगर कम से कम वैल्यू मैं पाई लूँ तो पाई से तो ये चेंज हो रहा है, यानी हमने कुछ ऐसी वैल्यू ऐड करनी है एक्स में जो कम से कम हो। ऐसे तो फोर पाई प्लस एक्स भी हमारे पास साइन एक्स रहेगा, सिक्स पाई प्लस एक्स भी साइन एक्स रहेगा, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि इसका मतलब सिक्स पाई भी फोर पाई भी इसका पीरियड हो जाएगा, नहीं, क्योंकि मैंने कहा है two pi four pi six pi इनसे किसी से भी चेंज नहीं होगी वैल्यू, लेकिन लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू क्या है, टू पाई, तो इसका पीरियड रहेगा टू पाई। इसी तरह से इन सब का जो साइन का, कोस का, सीकेंट का, कोसिकेंट का, यानी जो अल्फा है वो कम से कम होना चाहिए। अब, अब अगर मैं tangent two pi plus x करूं तो वो भी टेंजेंट एक्स रहेगा, लेकिन टेंजेंट को अगर मैं पाई प्लस एक्स भी करता हूं, टेंजेंट पाई प्लस एक्स, तो वो टेंजेंट एक्स आएगा। और थर्ड क्वाड्रेंट है, पाई से चेंज नहीं होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में टेंजेंट क्या है, पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव आएगा। यानी जो टेंजेंट है उसका, उस वैसे tangent two pi plus x भी हमारे पास क्या आएगा Students, two pi plus x भी टेंजेंट एक्स आएगा। इसका मतलब टेंजेंट का भी टू पाई पीरियड है, लेकिन मैंने कम से कम वैल्यू लेनी है तो पाई से भी टेंजेंट एक्स रहेगा, यानी पाई पे भी चेंज नहीं हो रहा है अगर अल्फा की वैल्यू पाई ले और टू पाई ले उस पर भी, लेकिन अल्फा की वैल्यू मैंने क्या लेनी है, लीस्ट, लीस्ट में क्या आएगा, पाई, तो यानी टेंजेंट का जो पीरियड रहेगा वो क्या रहेगा, पाई रहेगा। इसी तरह से Students cot pi plus x भी हमारे पास क्या रहेगा, कोट एक्स रहेगा, और पाई से चेंज नहीं होगा, थर्ड क्वाड्रेंट है पॉजिटिव, तो कोट एक्स। इट मीन्स हमें ये पता चल गया, यानी ये sine, cos, tan, cosecant, secant और cot all are periodic function, ये सभी periodic function है, हैं जिसमें period of, period of sine x, cos x, tan, cosecant x और सीकेंट एक्स का क्या है, is two pi, whereas period of tangent x and cot x का जो पीरियड है वो कितना रहेगा, पाई रहेगा Students. तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ आई है। यानी periodic function क्या होते हैं, वो सभी फंक्शन जिनमें हम x की जगह x प्लस अल्फा करें और x प्लस अल्फा रखने के बाद उनकी वैल्यू चेंज ना हो, तो उन फंक्शन को हम क्या कहेंगे, periodic function. जैसे यहाँ पे x plus alpha is equal to f x, यानी x प्लस अल्फा, अल्फा यहाँ पे टू पाई है तो अगेन साइन एक्स रहा, एक्स यहाँ टू पाई प्लस एक्स रखा तो साइन एक्स, तो ये Periodic Function है साइन एक्स जिसका पीरियड कितना है two pi. Same secant cosecant tan cot, ये सभी Periodic Function है। लेकिन ध्यान रखना है हमने जो अल्फा ऐड करेंगे वो कम से कम होना चाहिए, यानी वो कम से कम वैल्यू लें जहाँ पे वो चेंज ना हो। यानी वैसे तो ये फोर पाई पे भी चेंज नहीं होता, सिक्स पे भी, लेकिन टू पाई हमारे पास कम से कम वैल्यू है। लेकिन टेंजेंट और कोट की अगर हम देखें तो वो पाई है कम से कम वैल्यू। लेकिन अगर इन केस में हम पाई ऐड करें, जैसे यहाँ साइन में पाई ऐड किया तो लेकिन ये चेंज हो रहा था, इसलिए हमने साइन को सीकेंट और कोसिकेंट की इनमें से किसी की वैल्यू भी, किसी का भी पीरियड पाई नहीं होगा क्योंकि वो चेंज हो जाएगी, नेगेटिव साइन का फ़र्क पड़ जाएगा। तो Students ये होते हैं हमारे पास Periodic Function. अब Students एक थ्योरम आपको बता रहा हूँ। अगर हमारे पास if f x is a periodic function with period alpha then f a x plus b where a is greater than zero, जो यहाँ पे ए है ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, is a periodic function with alpha by a. यानी अगर मेरे पास फंक्शन है कोई, उसका पीरियड हमारे पास अल्फा है, और अगर मुझे इसका पीरियड चेक करना है f of a x plus b का, तो उसका पीरियड होगा हमारे पास अल्फा बाय ए। जैसे सपोज Students, मैं वैसे तो पहले तो एग्जांपल देता हूँ और फिर इस फॉर एग्जांपल मैं डायरेक्ट बत, भी बता रहा हूँ, डायरेक्ट फॉर इस इसको प्रूव कर रहा हूँ डायरेक्ट। जैसे उसने कहा है मैं मेरे को सीकेंट फोर एक्स का पीरियड निकालना है, सीकेंट फोर एक्स का मुझे पीरियड निकालना है। मुझे पता है सीकेंट एक्स का पीरियड क्या है, period of secant x, period of secant x का है टू पाई। अगर मुझे सीकेंट फोर एक्स का पीरियड निकालना है यानी ए एक्स प्लस बी, यहाँ पे ए जो है ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, तो इसका पीरियड क्या होगा अल्फा बाय ए, ये अल्फा है Students, तो यानी alpha by a, two pi by a, a means four, two pi by four means pi by two. तो इस तरह से हम पीरियड, जैसे साइन एक्स का मुझे पीरियड पता है वो कितना है, टू पाई पीरियड है, पीरियड है टू पाई है साइन एक्स का। अगर मुझे साइन सिक्स एक्स का निकालना है Students, तो ये ए है, ये ये वाली ए है, ए एक्स, तो मुझे sine six x plus five का निकालना है, साइन सिक्स एक्स का निकालना है, तो वो आ जाएगा Students अल्फा बाई, ये अल्फा है, this is alpha, तो अल्फा बाय ए, ये ए है हमारे पास सिक्स, तो टू पाई बाई सिक्स यानी पाई बाई थ्री। तो ये इस थ्योरम का कहने का मतलब है Students. अब मैं आपको इसको प्रूफ भी करवाता हूँ Students. जैसे मेरे पास कंसीडर दी फंक्शन, हमने एक फंक्शन कंसीडर किया secant eight x plus tangent four x. तो सीकेंट एट एक्स इसका पीरियड क्या है, फोर टू पाई, सीकेंट यानी eight x plus two pi, और इसका पीरियड है Students हमारे पास tangent four x plus pi. अब Students मैंने अंदर से एट कॉमन लिया तो सीकेंट एट कॉमन लिया तो अंदर बच गया एक्स, यहाँ पे एट नहीं है तो यहाँ पे pi by secant x plus pi by four बच जाएगा। वो कैसे Students, मैंने फोर से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड, ऊपर एट कॉमन ले लिया तो पाई बाय फोर। इसी तरह से यहाँ पे प्लस टेंजेंट फोर कॉमन लिया तो अंदर बच गया एक्स प्लस, यहाँ पे फोर नहीं तो फोर से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड पाई बाय फोर, ऊपर वाला फोर मैंने कॉमन ले लिया। अब अगर हम इस सारे फंक्शन की वैल्यू यानी secant eight x plus tan four x में एक्स को अगर x plus pi by four रखें, एक्स को मैं अगर मैं x plus pi by four रखूंगा तो इस फंक्शन की सारे की वैल्यू क्या रहेगी, अनचेंज रहेगी। So thus on changing x to x plus pi by four the value of value of secant 8x plus tangent 4x will unchange, unchange रहेगी। तो it means इसका जो सारे का जो पीरियड है, सो पीरियड क्या रहेगा, period of secant eight x plus tangent four x क्या रहेगा हमारे पास, पाई बाय एक्स प्लस यानी पाई बाय फोर रहेगा। ये क्या रहेगा, पाई बाय फोर। तो इस तरह से Students ये थ्योरम है हमारे पास। वैसे इसका प्रूफ नहीं आता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए अगर मुझे किसी भी फंक्शन का पीरियड निकालना है, सपोज टेंजेंट मुझे फोर एक्स प्लस थ्री का पीरियड निकालना है, तो मुझे पता है टेंजेंट फोर एक्स का, टेंजेंट का जो पीरियड है वो पाई, यानी ये ये अल्फा अल्फा है, अल्फा बाय क्या आएगा हमारे पास फार्मूला का, अल्फा बाय ए, तो ए कितना है फोर, तो पाई बाय फोर आ जाएगा। अब Students हम Exercise करते हैं 3.5। हमने ग्राफ ड्रॉ करने हैं, तो ग्राफ जब भी हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं उससे पहले हम टेबल बनाते हैं। तो ये Exercise है, आप इसकी पिक ले सकते हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन है Exercise 3.5 का। फर्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट, वो कहता है draw the graph of, draw the graph of sine x. Sine x का हमें ग्राफ ड्रॉ करना है where x is between minus pi से पाई। एक्स कहाँ से कहाँ होगा, माइनस पाई से पाई के बीच में।
तो स्टूडेंट सबसे पहले हमें इसका ग्राफ अगर ड्रॉ करना है तो इसके लिए टेबल बनाएंगे। टेबल कैसे बनेगी, हमारे पास ये माइनस एक सौ अस्सी है, ये एक सौ अस्सी है। डायरेक्ट हम माइनस एक सौ अस्सी इसको डिग्री में भी ले सकते हैं टेबल बनाने के लिए। यानी हमारे पास यहाँ पे हमने लिया x और यहाँ पे लिया साइन x, यानी फंक्शन क्या मेरे मेरे पास साइन x। अगर x की वैल्यू माइनस एक सौ अस्सी से लेस देन इक्वल टू है और ग्रेटर देन इक्वल टू है, इक्वल का यानी माइनस एक सौ अस्सी से एक सौ अस्सी के बीच में है। माइनस एक सौ अस्सी ले लिया मैंने, माइनस एक सौ पैंतीस ले लिया, फिर मैंने माइनस नब्बे ले लिया, फिर माइनस पैंतालीस ले लिया, फिर जीरो ले लिया, फिर पैंतालीस ले लिया। इसी तरह से Students मैंने नब्बे लिया, एक सौ पैंतीस और फिर एक सौ अस्सी, यहाँ पे ले लिया एक सौ अस्सी। तो सब पे वैल्यू निकालते हैं Students. साइन माइनस एक सौ अस्सी, साइन माइनस एक सौ अस्सी आएगा जीरो, और साइन माइनस एक सौ पैंतीस आएगा साइन माइनस एक सौ पैंतीस, यानी sine minus theta minus sine theta minus sine एक सौ पैंतीस, और साइन एक सौ पैंतीस की वैल्यू माइनस साइन एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस, तो ये आएगा साइन पैंतालीस की वैल्यू, और यानी माइनस साइन पैंतालीस, और माइनस साइन पैंतालीस की वैल्यू आएगी तो minus one by root two, minus one by root two, और जो one upon root two, root two की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर, यानी वन पॉइंट वन को जब वन पॉइंट फोर से डिवाइड करें ये आएगा Students हमारे पास पॉइंट सेवन, माइनस का पॉइंट सेवन समथिंग, और माइनस नब्बे ये आएगा साइन माइनस नब्बे, माइनस साइन नब्बे, और माइनस साइन नब्बे की वैल्यू माइनस वन, ये माइनस का वन बाय साइन माइनस पैंतालीस माइनस साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस की वैल्यू अगेन माइनस पॉइंट सेवन, और साइन जीरो जीरो, ये आएगा वन बाय रूट टू यानी पॉइंट सेवन, और ये नाइन्टी की वैल्यू वन, और ये आएगा अगेन जीरो पॉइंट सेवन, और ये जीरो। तो ये वैल्यूज आएंगी आप अगर निकालोगे तो। अब इनको प्लॉट करते हैं Students, प्लॉट करते हैं हम लोग।
आपने एक्स एक्सिस पे लिया Students, ये नेगेटिव एक्स ले लेते हैं हम लोग, तो ये जीरो लिया हमने, यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू लेंगे और यहाँ पे वाई की वैल्यू। तो यहाँ जीरो, यहाँ पे हमने लिया माइनस पैंतालीस, ये पैंतालीस हो जाएगा प्लस का, ये नब्बे, नब्बे को नाइन्टी डिग्री और ये पैंतालीस को फोर फोर्टी फाइव और ये एक सौ पैंतीस, ये एक सौ अस्सी और इसी तरह से ये पैंतालीस माइनस का माइनस का नब्बे माइनस का एक सौ पैंतीस और ये माइनस का एक सौ अस्सी। और यहाँ पे Students हम कितने कितने का गैप लें, हम यहाँ पे दो दो का ले लेते हैं, ये zero point two, zero point four, zero point six, zero point eight और वन पॉइंट ज़ीरो। इसी तरह से यहाँ पे माइनस का जीरो पॉइंट टू, माइनस का जीरो पॉइंट फोर, माइनस का जीरो पॉइंट सिक्स, माइनस का जीरो पॉइंट एट और ये माइनस का वन पॉइंट ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पे हमने क्या लिया, जब साइन की वैल्यू जीरो है तो जीरो, और जब माइनस एक सौ अस्सी पे जीरो, माइनस एक सौ अस्सी यहाँ पे इसके जीरो है। जब x की वैल्यू माइनस एक सौ पैंतीस है Students, ये देखिए माइनस का एक सौ पैंतीस है तो ये माइनस का जीरो पॉइंट सेवन, माइनस का एक सौ पैंतीस के जीरो पॉइंट सेवन माइनस का, तो माइनस का जीरो पॉइंट सेवन, वाई की वैल्यू माइनस का जीरो पॉइंट सेवन नीचे है, ये देखिए यहाँ से होगी, तो ये आएगा पॉइंट Students. और जब माइनस नब्बे है तो ये आएगी माइनस का वन, माइनस का नब्बे पे आएगी माइनस का वन, और फिर माइनस पैंतालीस पे आएगी Students ये जीरो पॉइंट सेवन, अगेन ये आ जाएगी जीरो पॉइंट सेवन, यहाँ आ जाएगी Students. और फिर जीरो पे आएगी जीरो, जीरो पे आएगी जीरो, और इसी तरह से पैंतालीस पे जीरो पॉइंट सेवन, पैंतालीस पे जीरो पॉइंट सेवन ये आ गया, और यहाँ पे Students यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन यहाँ है। और अब Students नाइन्टी पे यहाँ पे आएगी हमारे पास, नाइन्टी पे आएगी हमारे पास वन, नाइन्टी पे आई वन, और पैंतालीस पे फिर एक सौ पैंतीस पे आएगी जीरो पॉइंट सेवन, और एक सौ अस्सी पे फिर जीरो आएगी। तो अगर हम इसको ग्राफिकली प्लॉट करेंगे तो ये हमारे पास कुछ इस तरह का ग्राफ आएगा Students. और ये देखिए आप लोग, कुछ इस तरह का ग्राफ हमारे पास ही आएगा। तो इस तरह से आप ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। ग्राफ ड्रॉ करना बड़ा ही इजी है, सिर्फ आपको वैल्यूज निकालनी है, उसके बाद ग्राफ को आपने सेम जैसे आप टेंथ क्लास में ड्रॉ करते थे वैसे ही करना है। तो इस तरह की ये कर्व आएगी Students हमारे पास। तो ये था हमारे पास साइन एक्स का ग्राफ माइनस पाई से पाई के बीच में। अब Students हमारे पास जो फर्स्ट का सेकंड पार्ट है वो क्या है, draw the graph of cos x where x is between minus pi by three यानी माइनस साठ से two pi by three, two pi by three, pi by three mean साठ और टू पाई बाई मीन दो साठ यानी वन ट्वेंटी, एक सौ बीस डिग्री। तो हमने कोस एक्स का ग्राफ ड्रॉ करना है Students. तो कोस एक्स का ग्राफ ड्रॉ करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, टेबल बनाएंगे। टेबल बनाने के लिए हम वैल्यूज लेंगे कुछ। तो यहाँ पे हमने लिया x और यहाँ पे लिया कोस एक्स, क्योंकि फंक्शन है हमारे पास कोस एक्स। तो माइनस साठ से स्टार्ट करना, तो माइनस साठ हमने माइनस तीस लिया, फिर जीरो, तीस, साठ, नब्बे और एक सौ बीस, क्योंकि हमने एक सौ बीस तक लेना है, एक सौ बीस डिग्री। तो कोस माइनस साठ, अब कोस माइनस साठ क्या होता है Students, कोस माइनस साठ प्लस का कोस साठ होता है, क्योंकि fourth quadrant zero minus zero से चेंज नहीं होता, तो कोस का कोस साठ का साठ और फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव। तो कोस साठ की वैल्यू क्या है, तो कोस साठ की वैल्यू है हमारे पास वन बाय टू, यानी one by two, one by two means zero point five. Cos तीस है root three by two, again cos minus तीस, कोस तीस root three by means zero point eight, और कोस जीरो वन ये अगेन जीरो पॉइंट एट, ये जीरो पॉइंट फाइव और कोस नाइन्टी जीरो और वन ट्वेंटी, कोस वन ट्वेंटी आ जाएगा Students हमारे पास माइनस का, यानी कोस वन ट्वेंटी को कहेंगे हम, कोस वन ट्वेंटी को कोस वन एट्टी माइनस सिक्सटी, और वन एट्टी से चेंज नहीं होगा कोस सिक्सटी, कौन सा क्वाड्रेंट है सेकंड में नेगेटिव, तो माइनस का कोस साठ माइनस का जीरो पॉइंट फाइव। अब देखते हैं Students इसकी ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन। तो ग्राफिकली जब हम रिप्रेजेंटेशन करेंगे तो वो इस तरह से करेंगे। तो यहाँ पे सपोज जीरो दे देंगे हम इसको, इंटरवल ले लेते हैं हम, ये एक्स एक्सिस पे ले लेते हैं हम पॉइंट्स, और इन द सेम वे हम वाई एक्सिस भी ड्रॉ कर लेते हैं।
ये सपोज एक्स एक्सिस है और ये क्या है हमारे पास नेगेटिव एक्स, और ये वाई एक्सिस कहेंगे हम, ये नेगेटिव वाई। तो यहाँ पे भी वैल्यूज लेंगे हम, पहले हम सेम कैप ले लेते हैं। तो ये रहेगा हमारे पास जीरो और ये रहेगा हमारे पास तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू एक सौ बीस है, और नेगेटिव माइनस तीस, माइनस साठ। और ये अगेन हम ये zero point two, zero point four, zero point six, zero point eight और ये वन पॉइंट जीरो, और यहाँ पे minus zero point two, minus zero point four, minus zero point six, minus zero point eight और ये माइनस का वन पॉइंट जीरो। अब देखिए कोस माइनस साठ, कोस माइनस साठ है zero point five positive, cos minus साठ की वैल्यू है पॉजिटिव जीरो पॉइंट फाइव, यानी पॉजिटिव जीरो पॉइंट फाइव यहाँ पे है Students, इसके सामने माइनस साठ के सामने जीरो पॉइंट फाइव। कोस माइनस तीस है जीरो पॉइंट एट, ये माइनस तीस है, ये जीरो पॉइंट एट, तो ये वैल्यू यहाँ पे आएगी Students. और कोस जीरो है वन, तो ये कुछ इस तरह से कर्व बनेगी हमारे पास। अब इसके बाद उसने कहा है कोस तीस जीरो पॉइंट एट, कोस तीस जीरो पॉइंट एट और कोस साठ जीरो पॉइंट फाइव और कोस नब्बे जीरो और कोस एक सौ बीस माइनस जीरो पॉइंट फाइव, ये आएगा स्टूडेंट इस तरह से हमारे पास। तो Students हमारे पास ये आएगा कोस एक्स का ग्राफ, कहाँ से कहाँ तक है ये Students हमारे पास, ये है हमारे पास कोस एक्स ग्राफ। ये हम इसको इस तरह से लिख भी सकते हैं एक सौ बीस तक। तो ये कोस एक्स का ग्राफ है हमारे पास माइनस साठ से एक सौ बीस तक का, ये देखिए। तो ये है हमारे पास कोस एक्स, ये है हमारे पास कोस एक्स की कर्व Students. अब सेकंड क्वेश्चन करते हैं हम students. Second question, draw the graph of tangent x. Draw the graph of tangent x where x कहाँ से कहाँ तक है, where x is between minus ninety, minus नब्बे से नब्बे के बीच में। तो Students सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम टेबल बनाएंगे। तो टेबल बनाने के लिए हम वैल्यूज लेंगे।
तो माइनस नब्बे से नब्बे के बीच की वैल्यूज लेनी हमने। तो यहाँ पे हमने लिया x और यहाँ पे लिया टेंजेंट x। तो माइनस नब्बे को नहीं लेना है क्योंकि बिटवीन बीच वाली लेनी है, ये इक्वल का साइन नहीं है यहाँ पे। तो माइनस नब्बे और नब्बे के बीच में हम वैल्यूज लेंगे। तो हमने लिया माइनस का साठ, माइनस का तीस या माइनस का पैंतालीस ले लेते हैं हम लोग, और ये लिया माइनस का तीस और यहाँ पे लिया जीरो, फिर यहाँ पे तीस, ये पैंतालीस और ये साठ। तो हमने वैल्यू माइनस नब्बे और नब्बे के बीच में लेनी है। तो टेंजेंट माइनस सिक्सटी, तो टेंजेंट माइनस सिक्सटी होगा Students जीरो माइनस यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में माइनस का टेंजेंट सिक्सटी और टेंजेंट सिक्सटी की वैल्यू माइनस रूट थ्री और रूट थ्री की वैल्यू Students होती है हमारे पास वन पॉइंट सेवन। तो ये आएगी हमारे पास माइनस रूट थ्री यानी माइनस का वन पॉइंट सेवन, वन पॉइंट सेवन होते हैं। माइनस पैंतालीस कोस माइनस पैंतालीस होता है वन, यानी ये आएगा माइनस का वन, कोस माइनस तीस आ जाएगा वन बाई रूट थ्री और वन बाई रूट थ्री माइनस का रहेगा स्टूडेंट सेम ऐसे ही, और वन बाई रूट थ्री की वैल्यू जो रहेगी हमारे पास वो आएगी माइनस का जीरो पॉइंट फाइव एट होती है। अब कोस टेंजेंट जीरो होगा हमारे पास जीरो और तीस की वैल्यू अगेन हमारे पास जीरो पॉइंट फाइव एट आ जाएगी, ये one one upon root three, ये पैंतालीस आ जाएगा प्लस का वन और कोस साठ आएगा वन पॉइंट सेवन और कोस नाइन्टी अगर हम नाइन्टी भी लें तो ये आ जाएगा इन्फिनिटी और माइनस नाइन्टी हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी। तो हम वैल्यूज को ग्राफिकली प्लॉट करते हैं Students. तो यहाँ पे हमने गैप इक्वल रखा सबका, ये देखिए हमने गैप इक्वल रखा Students, और इसी तरह से नीचे की ओर। तो हमारे पास जो यहाँ पे जीरो लिया, यहाँ पे हमने तीस और ये साठ और ये नब्बे और पैंतालीस यहाँ इन दोनों के बीच में आएगा Students फोर्टी फाइव, और ये एक्स एक्सिस यहाँ पे माइनस तीस, ये माइनस साठ और ये माइनस नब्बे और पैंतालीस यहाँ पे आएगा स्टूडेंट माइनस पैंतालीस, और यहाँ पे फिर हमने लिया ये जीरो है, ये वन लिया, ये टू और ये थ्री, या यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव ले ले हम, यहाँ पे वन और यहाँ पे वन पॉइंट फाइव और यहाँ पे टू, ये जीरो पॉइंट फाइव का गैप लिया हमने, और यहाँ पे two point five and so on, ये जाएगा Students इनफाइनाइट तक। अब देखिए टेंजेंट सिक्सटी माइनस सिक्सटी यहाँ पे है Students, और tan minus sixty value minus one point seven, minus का वन पॉइंट सेवन यानी यहाँ पे माइनस का जीरो पॉइंट फाइव, ये माइनस का जीरो वन पॉइंट जीरो और ये माइनस का वन पॉइंट फाइव और ये माइनस का टू पॉइंट जीरो, और माइनस साठ पे कितना, माइनस का वन पॉइंट सेवन, माइनस का वन पॉइंट सेवन Students यहाँ पे आएगा। और फिर है माइनस तीस पे है माइनस का zero point five eight, minus तीस पे है माइनस पैंतालीस पे वन, माइनस पैंतालीस पे आएगा Students ये वन, और माइनस तीस पे आएगा ये माइनस का point five eight, point five eight यहाँ पे है Students, यहाँ पे आएगा point five eight, point five से आगे, और जीरो पे जीरो रहेगा। और Students हमारे पास इसके बाद यहाँ पे तीस पे पॉइंट फाइव एट, तीस पे पॉइंट फाइव एट यहाँ रहेगा Students, पैंतालीस पे वन ये यहाँ रहेगा Students, और साठ पे वन पॉइंट सेवन और नाइन्टी पे इनफाइनाइट, इनफाइनाइट तो ऊपर चला गया Students. तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से आ रहा है Students इसका ग्राफ। तो यानी ये इनफाइनाइट को अप्रोच करेगा स्टूडेंट, इस तरह से हमारे पास ये टेंजेंट एक्स का ग्राफ आएगा। तो this is a graph of किसका है, टेंजेंट एक्स। अब Students नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमने sine x plus cos x का ग्राफ ड्रॉ करना है जीरो से टू पाई यानी जीरो से तीन सौ साठ के बीच में। तो सबसे पहले हम लोग टेबल बनाएंगे। तो टेबल बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे लेंगे x और यहाँ पे लेंगे साइन एक्स और यहाँ पे लेंगे Students हम लोग कोस एक्स और यहाँ पे लेंगे हम नेक्स्ट में लेंगे sine x plus cos x, sine x plus cos x, यानी दोनों को हमने प्लस करना है।
तो हम वैल्यूज़ लेते हैं Students. यहाँ पे लिए हमने तीस, यहाँ पे साठ, ये नब्बे, ये एक सौ बीस, एक सौ पचास, तीस तीस का गैप ले लिया हमने Students. ये एक सौ अस्सी, ये हमने दो सौ दस, यहाँ पे दो सौ चालीस, यहाँ पे दो सौ सत्तर, यहाँ पे तीन सौ, यहाँ पे तीन सौ तीस और ये ली हमने तीन सौ साठ। हमने तीन सौ तीस से तीन सौ साठ के बीच का। अब साइन तीस, साइन तीस होता है वन बाय टू यानी जीरो पॉइंट फाइव। साइन साठ होता है रूट थ्री बाय टू यानी हमारे पास रूट थ्री बाय टू आ जाएगा zero point eight. Sine ninety one, sine one twenty again zero point eight आ जाएगा, ये जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा और फिर ये आ जाएगा जीरो। और यहाँ पे जीरो भी ले लेना है Students, हमने जीरो नहीं लिया तो यहाँ पे हमने जीरो भी लेना था, तो जीरो वाली यहाँ पे ले लेते हैं Students, जीरो वाली वैल्यू तो लास्ट में लेता हूँ मैं जीरो, यहाँ पे लेना था हमने तो जीरो साइन जीरो होता है जीरो। अब देखिए इसके बाद साइन 210 यानी साइन 180 प्लस तीस, एक सौ अस्सी से चेंज हो जाएगा कोस तीस में, और कोस तीस की वैल्यू रहेगी यानी साइन 210 है, हम साइन 210 की वैल्यू कैसे निकालेंगे, एक सौ अस्सी प्लस तीस, एक सौ अस्सी प्लस तीस और एक सौ अस्सी से चेंज हो जाए नहीं होगा, साइन का साइन तीस का तीस, और कौन सा क्वाड्रेंट हमारे पास थर्ड, थर्ड में नेगेटिव साइन तीस माइनस साइन तीस की वैल्यू माइनस का जीरो पॉइंट फाइव, फिर ये आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस साइन साठ की वैल्यू माइनस जीरो पॉइंट एट और ये दो सौ सत्तर की वैल्यू माइनस वन और तीन सौ की वैल्यू हमारे पास दो सौ सत्तर प्लस तीस यानी कोस तीस माइनस का पॉइंट एट, ये माइनस का जीरो पॉइंट फाइव और ये आ जाएगा Students हमारे पास तीन सौ साठ जीरो। और इसी तरह से अगर कोस की वैल्यू देखें हम, कोस तीस हो जाएगा हमारे पास root three zero point eight, cos साठ जीरो पॉइंट फाइव और कोस नाइन्टी आ जाएगा जीरो। फिर ये आ जाएगा कोस एक सौ बीस, कोस एक सौ बीस हो जाएगा Students, कोस एक सौ बीस हमारे पास आ जाएगा कोस एक सौ अस्सी माइनस साठ यानी माइनस का कोस साठ आ जाएगा और माइनस कोस साठ की वैल्यू वन पॉइंट फाइव यानी माइनस का जीरो पॉइंट फाइव, तो फिर माइनस का ये जीरो पॉइंट एट आ जाएगा और ये फिर आ जाएगा माइनस का वन।
तो फिर कोस 210 आ जाएगा कोस 180 प्लस तीस, यानी माइनस का 0.8 ये रहेगा, और ये रहेगा हमारे पास माइनस का 0.5 और ये आ जाएगा 0। फिर कोस 300 कोस 270 प्लस तीस, साइन तीस की वैल्यू 0.5, फिर 0.8 और फिर ये आ जाएगा 1, और कोस 0 अगर हम कहें तो वो होता है 1। अब सबको ऐड करें आठ, ये आ जाएगा हमारे पास 1.37, क्योंकि 0.87 होती है Students ये वैल्यू, तो 0.87 लिखेंगे हम सभी जगह। तो लिखने की ज़रूरत भी नहीं, पॉइंट एट वन वन थ्री भी कर कह सकते हैं, कोई ज़रूरत भी नहीं है। तो यहाँ पे हमारे पास जो 60 डिग्री पे जो आएगी, हम इन दोनों को ऐड करेंगे, ये भी हमारे पास कितना आएगा 1.37, और 90 पे आ जाएगा 1, और ये आ जाएगा Students, हम इसमें इसको ऐड करेंगे तो ये माइनस हो जाएगा, तो आ जाएगा 0.37, और जब इसमें ये आ जाएगा माइनस का 0.37, और ये आ जाएगा माइनस का 1, और ये माइनस का 1.37, और ये आ जाएगा माइनस का 1.37, और ये आ जाएगा माइनस का 1, और ये आ जाएगा माइनस का 0.37, और ये आ जाएगा क्योंकि ये पॉइंट सेवन होती है ना Students, और ये आ जाएगा प्लस का पॉइंट थ्री सेवन, और ये आ जाएगा स्टूडेंट हमारे पास 1, और ये जीरो प्लस वन ये आ जाएगा 1।
अब Students हम इसका ग्राफ ड्रॉ करने के लिए मैंने यहाँ पे दो एक्सिस लिया है, एक एक्स एक्सिस ली है और एक वाई एक्सिस ली है, और यहाँ पे तीस तीस का गैप लिया है मैंने एक्स एक्सिस पर, और यहाँ पे 0.2 का गैप लिया है। यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, जब x की वैल्यू जीरो है तो sine x plus cos x की वैल्यू है 1। जब x की वैल्यू जीरो है यहाँ पे Students, मैंने राइट एंड लेफ्ट साइड में मैंने इस एक्स एक्सिस को नहीं बढ़ाया क्योंकि मुझे मेरे पास नेगेटिव वैल्यू नहीं थी x की। तो x की वैल्यू जब जीरो है तो sine x plus cos x की वैल्यू है 1, तो 1 है Students हमारे पास यहाँ, यहाँ पे। जब x की वैल्यू 30 है तो ये 1.37 है, 1.37 यानी यहाँ पे होगा 1.37। जब x की वैल्यू 60 है तो ये आएगी 1.37, 60 पे भी 1.37। और जब हमारे पास 90 है तो ये आ गई हमारे पास 1, 90 पे 1, और 120 पे 0.37, 120 पे zero point three seven, zero point three seven ये आएगा यहाँ पे 120 पे zero point three seven. One fifty पे है minus zero point three seven, one fifty है माइनस जीरो पॉइंट थ्री सेवन, वो नीचे आएगा Students. और 180 पे आ जाएगा हमारे पास माइनस वन, वन एट्टी पे आ जाएगा हमारे पास माइनस वन, तो माइनस वन यहाँ पे है Students. और 210 पे आएगा minus one point three seven, two hundred ten पे आएगा माइनस वन पॉइंट थ्री सेवन, तो वन पॉइंट थ्री सेवन यहाँ से आएगा Students 210 पे। और ये देखिए यहाँ पे 210 पे 1.37, 1 यहाँ पे था माइनस का। अब इसके बाद 240 पे हमारे पास वन माइनस का 1.37, ये देखिए 240 माइनस वन पॉइंट थ्री सेवन, तो 240 यहाँ पे माइनस का 1.37, इस पे भी हमारे पास माइनस वन पॉइंट थ्री सेवन, तो यही है माइनस वन पॉइंट थ्री सेवन, तो 240 पे भी। फिर 270 पे Students ये देखिए माइनस वन, टू सेवेंटी ये रहा है और ये माइनस वन यहाँ पे आ जाएगा Students. और 300 पे जीरो माइनस का जीरो पॉइंट थ्री, ये 300 है माइनस का जीरो पॉइंट थ्री सेवन, तो ये आया हमारे पास 300।
330 पे Students 0.37, 330 यहाँ पे है, 0.37 यहाँ पे है, तो इसके सामने 0.37 और 360 पे 1, 360 पे 1, 1 यहाँ पे आ गया Students हमारे पास, ये 1 है। अब इन सबको अगर मैं मिलाऊं तो ये कैसे आएगा Students, ये इस तरह से आएगा हमारे पास, ये आई है हमारे पास इस तरह से कर्व। तो this is a curve for sine x plus cos x, sine x plus cos x. So students आज के लिए इतना ही, बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो समझ आई है। अगर समझ आए तो इसको Like करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। Thank you very much.